हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल iDeal YouTuber। बहुत बहुत स्वागत है आपका। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि बिहार के इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन के लिए किस कैटेगरी के कैंडिडेट को कितना रिजर्वेशन है, मतलब कि किस जाति के छात्र को कितना परसेंट रिजर्वेशन है, मतलब कि कितने सीट पर उनका एडमिशन होना है, किस किस कॉलेज में कितने परसेंट सीट पर आपको ओवरऑल रिजर्वेशन जो है वो मिलेगा। और एक बात, जो 33% रिजर्वेशन का एक जो न्यूज़ है वो आया था कि गर्ल्स को 33% जो उनका सीट है वो रिजर्व है, मतलब मानिए कि 3000 4000 जो उनका सीट है, मिस 3400 कुछ सीट जो है वो रिजर्व है। इसके बारे में क्या हुआ, क्या इस बार काउंसलिंग में वो अप्लाई होगा, इसके बारे में भी हम इस वीडियो में डिटेल में हम बात करेंगे। तो ये बीसीईसी का जो प्रोस्पेक्टस है वो जारी किया गया था, उसमें देख सकते हैं कि एससी कैटेगरी का जो रिजर्वेशन है वो 16% है, वहीं एसटी कैटेगरी का रिजर्वेशन 1% है, ईडब्ल्यूएस का सॉरी ईबीसी का 18% रिजर्वेशन है, बीसी कैटेगरी का 12% और रिजर्व जो गर्ल्स कैटेगरी है उसके लिए 3% रिजर्वेशन है। इसी गर्ल्स कैटेगरी के लिए पेपर में एक नोटिफिकेशन आया था कि उनको 33% सीट जो है उनका रिजर्व कर दिया गया है, लेकिन बीसीईसी के प्रोस्पेक्टस में ऐसा 33% रिजर्वेशन का कोई भी जिक्र जो है वो नहीं किया गया है। अगर ऐसा अगर कोई नोटिफिकेशन आता है तो मैं आपको यूट्यूब चैनल के माध्यम से अपडेट कर दूंगा। और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस का 10% रिजर्वेशन है और 40% सीट जो है वो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए रिजर्व है। तो ये कैटेगरी वाइज सीट डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कैसे होता है आपको समझना है कि आप मान लीजिए कि 100 सीट है किसी कॉलेज में, किसी कॉलेज में किसी ब्रांच का 100 सीट है, ठीक है, हम मान लेते हैं कि किसी कॉलेज में किसी ब्रांच का 100 सीट है, ठीक है, तो उस 100 सीट में से जो एससी कैटेगरी का है 16%, 16 सीट रिजर्व रहेगा, ठीक है। जो परसेंटेज होता है वो 100 में कैलकुलेट होता है। एसटी कैटेगरी का एक सीट पर एडमिशन होगा, वही ईबीसी कैटेगरी का 18% सीट पर एडमिशन होगा, मतलब 18% में 18 सीट पर 100 में, ठीक है। वहीं बीसी कैटेगरी का 100 में 12 सीट पर एडमिशन होगा, आरसीजी गर्ल्स का 3 सीट पर एडमिशन होगा। यही इनका अगर 33% हो जाता है तो मानिए तो 100 सीट में इनका 33% सीट पर जो है वो एडमिशन होगा। वहीं हम ईडब्ल्यूएस की बात करें तो इनका 100 में से 10 सीट पर एडमिशन होगा। और वहीं हम अनरिजर्व वाले स्टूडेंट का बात करें जो जनरल कैटेगरी से आते हैं उनका 40 सीट पर एडमिशन होगा 100 में। तो ये क्राइटेरिया है सीट डिस्ट्रीब्यूशन का। सपोज that कि मान लीजिए किसी कॉलेज में सीएस का 60 सीट है, ठीक है, 60 सीट से ज़्यादा किसी भी ब्रांच में नहीं होता है, तो 60 सीट का जो 16% है वो जोड़ लीजिए कितना होता है, ठीक है। इसी 60 सीट में जो होगा ये पूरे सीट का डिस्ट्रीब्यूशन होगा। तो आप लोग कैलकुलेट कर सकते हैं कि कितने कितने परसेंट सीट जो है वो किस कैटेगरी को मिलेगा। इसी तरह से सीट अलॉटमेंट का प्रक्रिया जो है वो होता है। फ-, ऐसा नहीं है कि फर्स्ट राउंड में अगर किसी, जैसे कि एमआईटी मुजफ्फरपुर में अगर 60 सीट है, अम, सी एस का आया है इस बार AIML का 60 सीट, वो प्रोस्पेक्टस में अपडेटेड नहीं है, लेकिन अलग से उसका नोटिफिकेशन आया है। तो 60 सीट है, तो सोच लीजिए कि उस 60 सीट को ऐसा नहीं है कि फर्स्ट राउंड में ही फिल कर देना है, उसको 3 राउंड काउंसलिंग तक लेके जाना है, ऑलमोस्टली 2 राउंड काउंसलिंग तक तो उनको लेके जाना ही होता है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से सीट डिस्ट्रीब्यूशन है। 33% गर्ल्स का आरक्षण उसके बजाबते जो है कोई नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया है बीसीसी की तरफ से, वो अभी तक पेपर में था सिर्फ। ठीक है, बीसीसी जब कोई नोटिफिकेशन जारी करती है, ठीक है, हमारे पास कोई न्यूज़ आता है तो मैं आप सबों को जरूर बताऊंगा, अपने व्हाट्सएप टेलीग्राम चैनल में जरूर साझा करूंगा। जो भी बच्चे PAID COUNSELLING SUPPORT लेकर काउंसलिंग करवाना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप लोग हमारे एक्सपर्ट से कांटेक्ट कर सकते हैं और एडमिशन काउंसलिंग के रिगार्डिंग अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। PAID COUNSELLING करवाने के बहुत सारे फायदे हैं, आपको साइबर कैफे नहीं जाना पड़ेगा, काउंसलिंग की गलतियों से आप बच जाएंगे और आपका सीट अपग्रेडेशन जो है वो अच्छे से अच्छे कॉलेज में हो जाएगा। हमारी एक्सपर्ट की टीम आपके बिहाफ में सारी चीज़ों को करेगी, बस आपको सीट अलॉटमेंट के बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाना होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग।